हेलो बच्चों, नमस्कार। स्वागत है आपका अपने परिवार रोजगार विद अंकित में। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे, बेहतरीन होंगे, लाजवाब होंगे, एकदम बिंदास होंगे और साथ ही बहुत अच्छे से आप लोग अपनी पढ़ाई को कर रहे होंगे। तो एक बार सभी दोस्त बताएंगे कैसे हैं आप सब लोग, कैसी चल रही है आप लोगों की पढ़ाई, कैसी चल रही है दोस्त आप लोगों की पढ़ाई। 6 बजे हम लोगों का जीडी का प्रैक्टिस सेट हो रहा होता है और इसमें मैं 20 क्वेश्चंस आप लोगों को करा रहा होता हूँ। तो दोस्त एक सप्ताह जो है वो मैंने आप लोगों को कल भी बताया था कि एक सप्ताह जो है हम लोग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस करेंगे और एक सप्ताह बाद जो है वो मिक्स क्वेश्चन करेंगे, यानी कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के साथ साथ एक्सपेक्टेड क्वेश्चन या किसी दूसरे एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस को भी हम लोग कर रहे होंगे। तो सबसे पहले एक सप्ताह में हम लोग देख लेते हैं कि एक्चुअल में पेपर कैसा बनता है और क्या हम लोगों को पढ़ना है। एक बार पूरा एनालिसिस एक सप्ताह के अंदर हम लोग कर लेते हैं। तो सभी दोस्त एक बार जुड़ेंगे, एक बार सभी दोस्त जुड़ेंगे। दोस्त सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, सभी को राधे राधे, सभी को जय हिंद। आज जो है हम लोगों का चौथे नंबर का प्रैक्टिस सेट बच्चे आप लोगों के सामने है और एक पूरे दिन में जो एक पूरे शिफ्ट में जो एग्जाम आप लोगों का हुआ है वो मैं आप लोगों के सामने लेके आया हूं। ठीक है भाई, चलिए <clears throat> तो सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है दोस्त। ये क्वेश्चन रहा आप लोगों के सामने, एक बार सभी दोस्त बताएंगे कि क्या होगा इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन कहना चाह रहा है कि एक व्यक्ति पहले दिन पर 6 घंटे में 240 किलोमीटर, दूसरे दिन में 8 घंटे में 360 किलोमीटर और तीसरे दिन पर 6 घंटे में 450 किलोमीटर की दूरी तय करता है। 3 दिनों में उसके द्वारा पूरी की गई प्रति घंटे की औसत दूरी क्या होगी, वो आपसे ये पूछना चाह रहा है। मेरे दोस्त एवरेज स्पीड के बारे में वो आप लोगों से पूछना चाह रहा है, औसत दूरी के बारे में वो आप लोगों से पूछना चाह रहा है। तीनों दिन ये क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिला होगा कि जब बात एवरेज स्पीड की होती है तो total distance upon total time होता है, यानी कि कुल दूरी बटे कुल समय। अगर कुल दूरी की बात करूं तो मेरे दोस्त 240 किलोमीटर यहां दूरी है, 360 किलोमीटर यहां दूरी है और 450 किलोमीटर यहां दूरी है। तो टोटल दूरी कितनी हो जाएगी? 240 और 60 300, 300, 600, 450, 1050 किलोमीटर। अगर मैं टोटल समय आप लोगों से पूछूं कि टोटल समय कितना हो गया है, तो 6 घंटे उसने यहां यात्रा की है, 8 घंटे यहां यात्रा की है और 6 घंटे उसने यहां, तो 8 और 6 14 और 6 20 घंटे में 1000 1050 किलोमीटर की दूरी तय की है। तो यहां से आप क्या बता पाएंगे, 2 से 0 से 0 कट जाएगा, 2 पंजे 10, 2 दूनी 4, 2 पंजे 10, यानी उसकी एवरेज स्पीड जो होगी वो 52.5 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी। और एक बहुत आसान सा क्वेश्चन आप लोगों के सामने, 52.5 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है भाई, बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्त आप लोगों के सामने है क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 आप लोगों के सामने है। एक बार सभी दोस्त क्वेश्चन को पढ़ेंगे और बताएंगे कि क्या होगा इसका क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ने क्या कहा है? क्वेश्चन ने कहा है कि मनीष ने एक एयर कंडीशनर 46,875 रुपए में खरीदा, इसके मूल्य का 8% वार्षिक दर से कमी हो रही है, तो 3 वर्षों के बाद एयर कंडीशनर की कीमत क्या होगी, वो आप लोगों से साथी ये पूछना चाह रहा है। अच्छा, एक बात मुझे बताइए, अभी प्रेजेंट में कितने का खरीदा है? तो आप कहेंगे 46,875 का। हर साल कितने परसेंट की कमी हो रही है? तो आप कहेंगे 8% की। तो सबसे पहला काम क्या है मेरे दोस्त? सबसे पहला काम है, जैसे अभी प्रेजेंट में कीमत है 46,875, तो पहले साल 8% कीमत घटी होगी तो केवल 92% रह गई होगी। फिर अगले साल 8% कीमत घटी होगी तो फिर 92% रह गई होगी, और फिर तीसरे साल 8% कीमत घटी होगी तो 92% रह गई होगी। तो क्या 3 साल बाद की कीमत आ जाएगी? बस आप लोगों को इसको सॉल्व करना है। तो कैसे सॉल्व करेंगे मेरे दोस्त? अब देखिए आप लोग, सबसे पहले 4 से काटिए मेरे दोस्त, 23 बार कटेगा, 4 से काटिए 25 बार कटेगा, 4 से काटिए 23 बार कटेगा, 4 से काटिए 25 बार कटेगा, 4 से काटिए 23 बार कटेगा, 4 से काटिए 25 बार कटेगा। कोई दिक्कत तो नहीं है। अब यहां से देखिए, 25 से काटिए, 25 एक कम 25 हो जाएगा, कितना बचेगा? 21 बचेगा, 25 अट्ठे 200 हो जाएगा, 18 बचेगा, 25 सत्ते 175 हो जाएगा, 25 पंजे 125 होगा। फिर 25 से काटिए, 25 सत्ते 175 हो जाएगा, 25 पंजे 125 होगा। फिर 25 से काटिए, 3 बार कटेगा, 3 का मल्टीपल ही आंसर हो जाएगा भाई, 3 का मल्टीपल ही आंसर हो जाएगा। देख लो एक बार, 5 और 3 8 6 14 2 16 जवाब नहीं होगा, 3 2 5 2 7 4 11 5 16 जवाब नहीं होगा, 6 3 9 और 5 14 और 1 15 जवाब हो सकता है, 3 और 3 6 7 6 13 13 8 21 6 27 जवाब हो सकता है। अब इकाई का अंक देख लो भाई, 3 तिया 9 तिया 27, 27 तिया 81, जिसमें एक आएगा वही जवाब हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी।
ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगर प्रेजेंट में कीमत 46,875 है, हर साल 8% की कमी होती है तो हर साल बेटा 92% कीमत रह जाती होगी। तो 3 साल बाद जो कीमत रहने वाली है वो इकाई के अंक के कॉन्सेप्ट से पीछे एक आएगा। एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें इकाई का अंक जो है वो एक है। तो आसान क्वेश्चन बन गया। क्वेश्चन नंबर 3, फटाफट बताइए भाई क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 3 आप लोगों के सामने है। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है भाई, इसका कोई शॉर्ट तरीका भाई कौन बताएगा इसका शॉर्ट तरीका? आप बताइए कि कौन बताएगा। और देखो दो चीजों को मैं आप लोगों को जवाब दे देता हूं। एक उन बच्चों के लिए जवाब दे देता हूं जो ये शॉर्ट तरीका पूछ रहे हैं। बेटा अगर इसका भी शॉर्ट तरीका पूछ रहे हो तो फिर तैयारी से दूर जाने की जरूरत है, आपको बेसिक क्लियर करने की जरूरत है। दूसरा, उन लोगों के लिए जो लेवल बढ़ाइए की बात कर रहे हैं, मैंने बहुत सारे लोगों को यही देखा है, लेवल बढ़ाने वालों को वो लगातार दूसरे एग्जामों की तैयारी लगातार करते रहते हैं। तो मेरे दोस्त भरोसा रखिए, जब मैंने कहा है कि अभी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कराऊंगा एक सप्ताह, तो ये आए हुए क्वेश्चन है, वो आसान भी हो सकते हैं, वो मॉडरेट भी हो सकते हैं, तो उनको एडजस्ट करने की कोशिश करिए। ठीक है मेरे साथी। चलिए, ये रेशो मेथड ही है, आप चाहे इसे 25 से 23, 25 से 23, 25 से 23 करके लिख लीजिए, यही रेशो मेथड है मेरे दोस्त। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़िए। क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है? क्वेश्चन ने कहा है, क्वेश्चन नंबर 3 ने, प्याज के मूल्य में 25% की वृद्धि से एक महिला 200 रुपए में 5 किलो कम खरीद सकती है। यानी जब रेट जो है वो 25% बढ़ जाता है तो 200 रुपए में कोई महिला 5 किलो कम खरीद सकती है। प्याज का बढ़ा हुआ मूल्य प्रति किलो क्या होगा? प्याज का बढ़ा हुआ मूल्य यानी वो ताजा मूल्य के बारे में आपसे पूछना चाह रहा है। पहले तो मैं आप लोगों को एक शॉर्ट ट्रिक बता देता हूं। जब भी आप लोगों से ताजा मूल्य पूछा जाए तो मैं आपको एक साधारण सा मेथड बता देता हूं, कुछ सोचने की ही जरूरत नहीं है। ताजा मूल्य कैसे निकालते हैं? सबसे पहले लेन देन देखो, क्वेश्चन में लेन देन कितने रुपए का हुआ है, तो आपने कहा 200 रुपए का लेन देन हुआ है। कितने परसेंट वृद्धि या कमी हुई है, तो 25% की वृद्धि हुई है। ताजा मूल्य के केस में नीचे हमेशा यहां 100 फिक्स होता है, कितनी किलो कम या ज्यादा, 5 किलो कम खरीद पाती है उसे यहां लिख दो। आपके सामने नया मूल्य आ चुका है, 100 दूनी 200 होगा, 5 पंजे 25 होगा, तो बढ़ा हुआ मूल्य कितना आ जाएगा, 10 रुपए प्रति किलो होगा। ऑप्शन नंबर 4 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा।
ऑप्शन नंबर 4 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगर आपसे ताजा मूल्य पूछा जाता है तो दोस्त लेन देन कितने रुपए का हुआ है, 200 रुपए का। कितने परसेंट कमी या वृद्धि, तो 25% आ जाएगा। ताजा मूल्य के केस में यहां 100 फिक्स होता है और कितने किलो कम या ज्यादा, तो यहां 5 किलो आ जाएगा। तो ये हो जाएगा मेरे दोस्त ताजा मूल्य आपके सामने हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए next question, question number 4। Question number 4 आप लोगों के सामने है, एक बार क्वेश्चन को पढ़िएगा, एक बार क्वेश्चन को पढ़िएगा। दूसरा मेथड होता है बेटा रेशो मेथड। दूसरा मेथड होता है रेशो मेथड मेरे दोस्त, ठीक है। सर आपका प्रिय स्टूडेंट तुसी नहीं रहा, क्या हुआ, क्या हुआ मेरे दोस्त? ऐसा तो नहीं हो सकता, मुझे तो पता चल जाना चाहिए था भाई, वो मेरे फेवरेट स्टूडेंट में से एक स्टूडेंट है। क्या हुआ है दोस्त? ऐसी चीजों का मजाक नहीं होता है, है ना, ऐसी चीजों का मजाक नहीं होता है। प्लीज अगर ऐसा कोई मजाक करने के मूड में हो तो मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि ऐसा कोई मजाक ना करे। सुनिए ध्यान से, क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। एक क्लब में 90 महिला सदस्य हैं और 60 जो हैं वो पुरुष सदस्य हैं। यदि महिला सदस्यों की औसत आयु 35 वर्ष दी है और पुरुष सदस्यों की औसत आयु 45 वर्ष दी है तो पूरे क्लब की औसत आयु क्या होगी? बच्चे मिक्सचर एंड एलिगेशन की कहानी एक बार सुनिए कि जब आपको एक तरफ महिलाओं का औसत दिया है, पुरुषों का औसत दिया है, दोनों का मिला के औसत पूछा है, तो समझ जाइए कि वहां एलिगेशन लगना है। तो मैं आपसे पूछूं, यहां महिला लिख लेते हैं मेरे दोस्त, ध्यान से सुनिएगा, यहां महिला लिख लेते हैं और यहां पुरुष लिख लेते हैं। अगर महिलाओं का औसत आपसे पूछूं तो कितना दिया है? महिलाओं की औसत आयु 35 वर्ष है और पुरुषों की औसत आयु 45 वर्ष है। आंसर जो आएगा 35 और 45 के बीच में आएगा, ये नहीं हो सकता, और 35 और ये तीनों में से कोई सा भी हो सकता है। तो हमसे वो दोनों की मिला के पूछ रहा है, यानी इस वाली की वैल्यू वो हमसे पूछना चाह रहा है। बेटा यहाँ जो होता है इनकी संख्या का रेशो होता है। तो अगर मैं पूछूं महिलाओं की संख्या कितनी थी तो वो 90 दी हुई थी और पुरुषों की संख्या कितनी है वो 60 है। तो रेशो निकाल लीजिए, 30 तिया 90 होगा, 30 दूनी 60 हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। जब भी आपको बीच वाली वैल्यू निकालनी हो तो जस्ट इसकी गुणा इसमें करिए, 35 तिया कितने हो जाएंगे, 105 हो जाएंगे। फिर इसकी गुणा इसमें करिए, 45 दूनी 90 हो जाएंगे और इन दोनों के योग से जस्ट डिवाइड कर दीजिए, आपके सामने बीच वाली का औसत निकल के आ जाएगा। 105 और 90 195, इसे 5 से डिवाइड करिए, 5 तिया 15 होंगे और 5 नाम 45 होंगे। तो बच्चे पूरे पुरुष और महिलाओं को मिला के औसत क्या आ जाएगा, तो आप कहेंगे 39 इस क्वेश्चन का जवाब आ जाएगा।
39 इस क्वेश्चन का मेरे साथी बिल्कुल सही जवाब आ जाएगा। ठीक है भाई, जब भी आप लोगों को एक तरफ पुरुषों का औसत दिया हो, एक तरफ महिलाओं के बारे में आप लोगों को दिया हो और फिर दोनों का मिला के आप लोगों से पूछा हो, तो हमेशा याद रखना कि एलिगेशन से क्वेश्चन करना है। 5 कहां से आया बेटा? इन दोनों के योग से हमेशा डिवाइड करते हैं। ठीक है भाई, चलिए बहुत शानदार, बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? Question number 5। Question number 5 क्या कहता है मेरे दोस्त, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। हाँ बच्चे, घर से क्लास ले रहा हूँ तो जैसी भी आ रही है इसी के साथ एडजस्ट करना होगा, जैसी भी आ रही है। सर 5 से ही डिवाइड करते हैं? बिल्कुल नहीं करते मेरे दोस्त, इन दोनों के योग से डिवाइड करते हैं। 3 और 2 5, अगर यहाँ 3 4 होता तो फिर 3 और 4 7 से डिवाइड कर रहे होते, है ना। ये मत सोचिए कि 5 से ही डिवाइड करते हैं। फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है? एक आदमी एक खिलौना कार 135 रुपए में खरीदता है और उसे 150 रुपए में बेच देता है। बेटा ये तो छुटकू सा सवाल है। 130 रुपए में खरीदता है, 135 रुपए में खरीदता है और 150 रुपए में बेच देता है। तो पहले रेशियो निकाल लीजिए, 15 निम्मा 135 होते हैं, 15 ढाई 150 होते हैं। यानी 9 के सामान को अगर कोई व्यक्ति 10 में बेच रहा है तो 1 का लाभ कमा रहा है। लाभ हमेशा क्रय मूल्य पर होता है, तो 100 पर कितना हो जाएगा? तो आप कहेंगे 11 सही 1/9% का हो जाएगा। भाई 100/9 को क्या लिखते हैं? 100/9 है, इसको क्या लिखेंगे? 9 तो नीचे लिखेंगे, 9 एकम 9 1 बचेगा, 9 एकम 9 1 बचेगा, 1 यहां लिख दिया, तो 11 सही 11.11, 11.11 इस क्वेश्चन का साथी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 आप लोगों के सामने है। क्वेश्चन नंबर 6 आप लोगों के सामने। कल मैंने एक क्वेश्चन आप लोगों को कराया होगा कि जब राशि 2 वर्ष में बढ़कर इतनी हो जाती है तो प्रतिवर्ष दर क्या रही होगी। तो उस केस में मैंने आप लोगों को बताया था कि आप बढ़ी हुई राशि का और शुरुआत वाली राशि का रेशो निकाल लीजिए। अगर क्वेश्चन 2 साल का है तो वर्गमूल कर दीजिए, क्वेश्चन 3 साल का है तो घनमूल कर दीजिए। दोस्त उसी पर बेस्ड ये क्वेश्चन है। फटाफट से एक बार क्वेश्चन पढ़िए और मुझे बताइए क्या क्वेश्चन में वही फील आ रही है आप लोगों को? हाँ भाई, उसी क्वेश्चन के पीछे क्यों पड़े हो, रेशो से भी करवा दूंगा। लास्ट में एक बार मुझसे पूछ लेना, रेशो से भी करा दूंगा, है ना। थोड़ा सा वेट कर लो, अब लगातार उसी के मैसेज किए जाएंगे, अब कमेंट किए जाएंगे। देखो 1875 की राशि 4% वार्षिक दर से एक निश्चित समय में बढ़कर 2028 हो गई। 1875 की राशि जो है वो एक निश्चित समय में 2028 हो जाती है 4% की दर से बढ़ के। अच्छा, 4% का मतलब क्या होता है? राशि का 25 से कितना होना, 26 होना। भाई 4% का मतलब क्या होता है? राशि का 25 से 26 होना।
तो अब ये पूछना चाह रहा है क्वेश्चन, ये पूछना चाह रहा है कि वो टाइम क्या रहा होगा। तो सबसे पहला काम है दोस्त इन दोनों का रेशो निकालना। तो आप रेशो निकालेंगे 2028 का और दूसरी तरफ दिया है 1875। पहले ये बताओ दोस्त किससे कटेगा, 8 और 2 10, 2 12, 7 5 12 और 1 13 और 8 21, 3 से कट जाएगा, 3 6 18 होंगे, 2 बचेगा, 3 6 18 हो गए, 2 बचेगा, 2 बचेगा, 3 7 21 होगा, 21 3 6 18, 3 से काटेंगे 3 6 18, 3 दूनी 6, 3 पंजे 15, यानी रेशो जो आ रहा है वो 676 बटे 625 आ रहा है। इसका मतलब वो 25 से 625 कब बनेगा, जब वो वर्ग करोगे। 26 से 676 कब बनेगा, जब वर्ग करोगे। वर्ग का मतलब होता है बेटा क्वेश्चन जो है वो 2 साल का है, क्वेश्चन जो है वो 2 साल का है। अगर इसका घन करने के बाद ये चीजें हम लोगों को मिल रही होती तो क्वेश्चन जो है वो 3 साल का होता। ठीक है, तो इस केस में क्वेश्चन कितने साल का है, तो जवाब हो जाएगा क्वेश्चन जो है वो 2 साल। ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने, क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 आप लोगों के सामने है, फटाफट बताइए भाई क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। हाँ, इंप्रूव कैसे करें बेटा, कैलकुलेशन कैसे इंप्रूव करें, तो उसके लिए 15-20 मिनट आधा घंटा आप अपनी कैलकुलेशन को दीजिएगा और उन चीजों को कीजिएगा जिसको करने का आपका मन नहीं कहता है। जैसे बड़ी बड़ी संख्याओं की गुणा कीजिएगा रेंडमली, आप 133 की गुणा 253 में करो, 943 की गुणा 112 में करो, डिवाइड करो बड़े बड़े 943 को 112 से डिवाइड करो, ऐसे रेंडमली गुणा करिएगा तो आप एक चीज महसूस करेंगे कि एक सप्ताह बाद उसमें ही आप लोगों की स्पीड बढ़ जाएगी। तो मेरे दोस्त आप लोगों को अगर कैलकुलेशन और इंप्रूव करनी है तो 50 तक के आप लोगों को वर्ग याद होने चाहिए, 20-25 तक आप लोगों को घन याद होने चाहिए। एकदम से आप बता पाओ कि ये इसका वर्ग है, ये इसका घन है, तुरंत बता पाओ, है ना। तो ये सारी चीजें जो हैं ये कैलकुलेशन के ही पॉइंट हैं, ये आपको खुद करने पड़ेंगे। ठीक है भाई, चलिए क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है। क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है कि एक वॉशिंग मशीन का अंकित मूल्य 23,500 रुपए है और दुकानदार ने इसे 20,915 में बेचा, तो दुकानदार द्वारा दी जाने वाली छूट का प्रतिशत। आसान क्वेश्चन है भाई, कितनी कीमत है तो आप कहेंगे 23,500 और दुकानदार ने बेचा कितने का है, 20,915 का। तो ये देखो कीमत कितनी कम कर दी, तो इसमें से इसे घटाओ, 10 में से 5 गया 5, 9 में से 1 गया 8, यहाँ 4, 14 में से 9 गया तो 5 बचा, यहाँ 2, यहाँ 2 बच जाएगा। 2585 रुपए कम कर दिए दोस्त, किससे कम कर दिए तो आप कहेंगे 23,500 से कम कर दिए, तो 100 से कितने कम हो जाएंगे, तो यहां से आपका छूट का प्रतिशत निकल के आ जाएगा। अब देखिए 5 पंजे 25 होता है, 5 एकम 5, 5 3 बचेगा, 5 सत्ते 35 होता है, 5 से काटेंगे 5 चौक 20 होगा, और कितना आ जाएगा, 5 सत्ते 35 होगा। अब आप काट के देखिए, 47 एकम 47 होता है, 4 बचेगा, 47 एकम 47, यानी 11% की छूट दी गई होगी। तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, थर्ड इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। ठीक है भाई, बहुत शानदार। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 आप लोगों के सामने है, बेहतरीन क्वेश्चन है, फटाफट बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 8 आप लोगों के सामने है दोस्त, जल्दी से बताएंगे क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। एक बेहतरीन क्वेश्चन दोस्त आप लोगों के सामने है। हाँ सर बैच लेना है तो बैच बेटा ले लीजिए, जीडी का बैच जो है वो ले लीजिए आप लोग, या तो हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर लो। हेल्पलाइन नंबर आपको पता ही है कि 9818489147 है, ठीक है, या फिर आप एप्लीकेशन के थ्रू भी ले सकते हैं। ठीक है, 32 और 40 का लघुत्तम समापवर्त्य है, एलसीएम आप लोगों को निकालना है। तो 32 और 40 का एलसीएम, सबसे पहले 8 कॉमन ले लो, जो चीज कॉमन आ सकती है उसे कॉमन ले लो, तो आप पाओगे कि यहाँ 4 बच जाएगा और यहाँ 5 बच जाएगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि इन दोनों का एलसीएम 20 आएगा, भाई दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, और 20 अट्ठे 160 हो, तो इन दोनों का एलसीएम जो आएगा वो 160 आएगा। उसने कहा इनका एलसीएम जो है वो x के वर्ग से 9 कम के बराबर है, x के वर्ग से 9 कम के बराबर है इनका एलसीएम। तो x के वर्ग से 9 कम कर दिया तो इनके एलसीएम के बराबर आ जाएगा। ये -9 है, इधर आके दोस्त +9 हो जाएगा। 160 और 9 कितना हो जाएगा, 169 हो जाएगा। और यहां क्या दिया हुआ है, x² दिया हुआ है। अगर यहां से स्क्वायर हटाओगे तो यहां स्क्वायर रूट लगा दोगे, 169 का जस्ट वर्गमूल 13 होता है। तो यानी अगर मैं आपसे कहूं x का धनात्मक मान क्या होगा, तो आप कहेंगे x का धनात्मक मान 13 होगा। तो 13 इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट जवाब हो जाएगा। ठीक है भाई, क्वेश्चन नंबर 9, क्वेश्चन नंबर 9 आप लोगों के सामने है। फटाफट मुझे बताइए कि क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। बैच में डिस्काउंट मिलेगा। <laughs> डिस्काउंट आप लोगों को शुरुआत में कितना दिया था डिस्काउंट, भारी डिस्काउंट था भाई। एक बार इस नंबर पे कॉल कर लो और इस नंबर पे कॉल करके पूछ लो कि डिस्काउंट मिलेगा या नहीं। 9818489147 है ना, एक बार मैच कर लेना, कभी कहीं और ही मिला दो इस नंबर को। ठीक है भाई, चलिए फटाफट बताइए इस क्वेश्चन का जवाब क्या हो जाएगा। क्वेश्चन ने क्या कहा है, एक शहर की वर्तमान जनसंख्या 1,25,000 है। यदि जनसंख्या 2% प्रति वर्ष की दर से बढ़ती है तो 3 वर्ष बाद शहर की जनसंख्या क्या होगी। तो मेरे दोस्त ये वैसा ही क्वेश्चन है जैसा क्वेश्चन नंबर 2 या 3 कराया था। देखना ध्यान से भाई, वर्तमान में जनसंख्या कितनी है तो आप कहेंगे 1,25,000।
हर साल जनसंख्या 2% बढ़ती है, 2% बढ़ने का मतलब होता है 1/50, ठीक है। यानी हर साल जनसंख्या 50 से कितनी होती होगी? 51। अगले साल भी जनसंख्या कितनी होती होगी? 50 से 1 बढ़ के 51। और अगले साल भी जनसंख्या कितनी हो जाएगी? 50 से 1 बढ़ के 51। तो 3 साल बाद का पूछा है तो 3 साल बाद का लिख दिया। मेरे दोस्त समझिए, 0 0 0 1 0 0 0, 5 पंजे 25 पंजे 125 से ये कट जाएगा। इकाई का अंक 1 आएगा तो एक वाला कौन सा है? ऑप्शन नंबर 1 है। इनकी कैलकुलेशन मत करने बैठ जाना, नहीं तो दिक्कत समस्या हो जाएगी। अगर उसने कहा है कि ये आंसर कितना होगा और एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें इकाई का अंक 1 है, तो दोस्त ऑप्शन नंबर 1 इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा। ठीक है भाई, चलो बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 10 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 क्या कहता है दोस्त, पढ़िए आराम से, और बेहतरीन क्वेश्चनों में से एक क्वेश्चन है जहां वो 3-4 क्वेश्चन का शुरू से ही चलता आ रहा है कि 2-3 क्वेश्चन उसने सही लेवल के पूछे हैं, तो उनमें से एक क्वेश्चन दोस्त आप लोगों के सामने ये भी है। क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन? अमन, राम और कपिल एक कार्य को क्रमशः 68 दिन, 51 दिन और 17 दिन में पूरा कर सकते हैं। एक अमन है, एक राम है और एक कपिल है। पहला कितने दिन में पूरा करता है? 68 दिन में पूरा करता है, दूसरा 51 दिन में और तीसरा 17 दिन में पूरा कर देता है। अब इन तीनों का अगर एलसीएम लेता हूं तो दोस्त 17 कॉमन ले लीजिए, तो आप कहेंगे 17 कॉमन ले लिया तो यहाँ 4 बचेगा, यहाँ 3 बचेगा, यहाँ 1 बचेगा। तो अगर 4 और 3 का एलसीएम देखूं तो 12 आएगा। 12 सत्ते 84 को 4 हासिल 8, 12 एकम 12 और 8 20, इनका एलसीएम जो है वो 204 आ जाएगा। ठीक है भाई, अगर 204 को 68 से डिवाइड करेंगे तो मेरे दोस्त कितना होगा? 68 से डिवाइड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा? 6 चौक 24 ज्यादा 3 बार कट जाएगा। 204 को 51 से डिवाइड करेंगे तो 4 बार, और 204 को 17 से डिवाइड करेंगे तो 12 बार। 17 एकम 17, 17 दूनी 34। ठीक है, अब देखना अमन, यदि वे बारी बारी से एक एक दिन इस प्रकार कार्य करते हैं कि अमन पहले दिन कार्य करता है, यानी पहले दिन 3 कार्य होगा, दूसरे दिन राम करता है और तीसरे दिन जो है वो कपिल करता है, ऐसा ही कुछ रहा होगा। अमन पहले दिन कार्य करता है, राम दूसरे दिन कार्य करता है और कपिल तीसरे दिन कार्य करता है, और फिर अमन चौथे दिन कार्य करता है, यानी ऐसे ही साइकिल चलती रहती है। तो यह क्रम इस प्रकार जारी रहता है तो 50% कार्य होने में लगभग कितने दिन का समय लगेगा? 50% यानी इसका आधा, यानी हमें 102 का हिसाब किताब करना है। भाई 204 का आधा 102 होगा। अगर मैं एक दिन में देखूं तो 12 और 4 16 और 3 कितना हो जाएगा? 19 काम एक दिन में होगा। ये 19 काम जो है वो 3 दिन में होगा, इस बात में कोई दिक्कत नहीं है।
अगर मैं 102 के नजदीक पहुंचना चाहता हूं तो यहां मुझे 5 की गुणा करनी होगी, 19 पंजे 95 हो जाएगा, तो 5 की गुणा मुझे इधर करनी होगी, 95 काम जो है वो 15 दिन में मेरा खत्म हो जाएगा। जैसे ही 16वां दिन आया होगा तो 3 काम ये करेगा, 98 काम हो चुका होगा, एक दिन बढ़ चुका होगा। जैसे ही 17वां दिन आया होगा तो 4 काम ये करेगा, 102 काम पूरा हो चुका होगा और दिन टोटल कितने हो चुके होंगे, 17 दिन हो चुके होंगे, 15 और एक 16 और एक 17। लेकिन 17 इसमें ऑप्शन नहीं दिया हुआ था, ये आप लोगों का करेक्शन था बच्चे। यहां आपको क्या करना था, चैलेंज करना था क्वेश्चन को। तो इस क्वेश्चन का जो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा वो 17 दिन हो जाएगा, यानी इसका टोटल का आधा कार्य कितने दिन में होगा, तो लगभग जो है वो 17 दिन में काम खत्म हो जाएगा, लगभग नहीं एग्जैक्ट 17 दिन में काम खत्म हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 11, क्वेश्चन नंबर 11 आप लोगों के सामने है, फटाफट मुझे बताएंगे कि क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब, क्या बताएंगे। <clears throat> देखिए, अंकित मूल्य पर 10% की छूट देने पर एक विक्रेता 5% का लाभ अर्जित करता है। बेटा यहां से यहां तक का क्वेश्चन पढ़िए, मैंने कल भी बताया होगा कि जब छूट भी दी गई हो और लाभ भी दिया गया हो तो आप सीपी और एमपी का रेशो निकाल लेना। अगर 100 में से छूट प्रतिशत घटा दोगे, 100 में से 10 जाएगा तो 90 बचेगा, और 5% 100 में 5% जोड़ दोगे तो ये एमपी आ जाएगा। आप लोग जानते हैं 15 छिक्का 90 होते हैं, 15 सत्ते 105 होते हैं। अब आगे बढ़िए, क्वेश्चन ने कहा है यदि अंकित मूल्य में 5% की वृद्धि की जाती है। बच्चे इनको क्या मान लीजिए, 600 मान लेता हूं, इसे 700 मान लेता हूं, कोई दिक्कत तो नहीं। अगर अंकित मूल्य में 5% की वृद्धि की गई होगी तो क्या 105% अंकित मूल्य हो गया होगा, यानी अंकित मूल्य जो है हो चुका है 7 पंजे 35 होगा, 735 रुपए हो चुका है। आगे क्या कहा है, और प्रत्येक 5% की 2 क्रमिक छूटें दी जाती हैं तो विक्रेता को कितने प्रतिशत लाभ होता है, ये आप लोगों से साथी पूछा गया है। अच्छा एक बात बताइए, अगर 5-5% की 2 छूटें दी गई हैं तो ओवरऑल कितनी छूट दी गई है, तो क्या आप ओवरऑल छूट यहां से निकाल देंगे मेरे दोस्त? अगर मैं यहां से कहूं 5 और 5 10 माइनस 0.25, 5 5 10 में से 0.25 जाएगी तो 9.75% की छूट दी गई है, 9.75% की छूट दी गई है। भाई कैलकुलेशन तो बड़ी बैठ रही है।
अंकित मूल्य पर 10% की छूट देने पर एक विक्रेता 5% का लाभ कमाता है, है ना। यदि अंकित मूल्य में 5% की वृद्धि कर दी जाती है और प्रत्येक 5% की 2 क्रमिक छूटें दी जाती है तो विक्रेता को कितने परसेंट का लाभ होगा। तो मेरे दोस्त ये क्वेश्चन जो है वो लेंदी हो जाएगा, क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा मेरे दोस्त। 735 ही लिखा है बुड्ढा। तो अब आप ये देखिए कि अगर इतने परसेंट की छूट दी गई है तो वस्तु को बेचा कितने परसेंट पे गया होगा, 91.25% पर वस्तु को बेचा गया होगा। ये जो है ये भारी कैलकुलेशन आप लोगों के सामने आ चुकी है। अब आप यहां से क्वेश्चन को देख सकते हैं एक बार, कोई छोटा तरीका हो तो इसमें देख लेना मेरे दोस्त। पॉइंट हटाइए, 2 जीरो बढ़ाइए, 25 तिया 75 होंगे, कितना बचेगा भाई 15 और एक 16 बचेगा। 25 छिक्का 150, 25 पंजे 125 होगा, 25 चौका 100, 400 हो जाएगा। ठीक है, अब आप काटिए थोड़ा सा, 5 एकम 5, 2 बचेगा, 5 चौक 20, 5 सत्ते 35 होगा, 5 से काटिए 80 बार कटेगा, 5 से काटिए 5 सत्ते 35 होगा, 5 तिया 15 होगा और 5 से काटिए 16 बार कटेगा। अब यहां से जस्ट आप लोग विक्रय मूल्य निकाल लीजिए और फिर देखना कि ये लाभ प्रतिशत कितना हुआ, लाभ प्रतिशत कितना हुआ है भाई। 91.25 और 2 92, नहीं हाँ 90.25 रहेगा, सही है। 9.25 की तो छूट थी ना, तो ये कितना रहेगा 90.25 रहेगा। और इसका 90.25% निकालिए, पॉइंट हटाइए, 2 जीरो बढ़ाइए, 25 तिया 75, 25 छिक्का 150, 25 एकम 25 होता है, 25 चौका 100, जीरो हो जाएगा। 25 से काटा, 5 से काटा, 5 एकम 5, 5 से काटोगे 80 बार कटेगा, है ना। अब जस्ट इसकी गुणा करिए, 80 से डिवाइड करिए, विक्रय मूल्य यहाँ निकाल लीजिए और फिर देखना लाभ कितना हुआ, फिर देखना लाभ कितना हुआ है। ठीक है, इसे क्वेश्चन को इसकी कैलकुलेशन एक बार आप भी देख लेना, इसकी कैलकुलेशन मैं भी देख लूंगा, है ना। कैलकुलेशन बहुत बड़ी हो रही है, कैलकुलेशन उस हिसाब की नहीं हो रही है जो पेपर में करने वाली हो, कैलकुलेशन उस हिसाब की नहीं है जो पेपर में करने वाली कैलकुलेशन हो। ये कैलकुलेशन जो है वो थोड़ी सी बड़ी हो रही है। क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है कि 10% की छूट देने पर भी विक्रेता को 5% का लाभ होता है। यदि अंकित मूल्य में 5% की वृद्धि कर दी जाती है और प्रत्येक 5% की 2 क्रमिक छूटें दी जाती हैं तो विक्रेता को कितने प्रतिशत लाभ होता है, ये आपको क्वेश्चन को देखना होगा। ठीक है भाई, ठीक है, तो इस क्वेश्चन को एक बार खुद भी देख लेना और बाकी मैं कल एक बार इसकी कैलकुलेशन देख के बता दूंगा। अगर आसान रहेगी कैलकुलेशन तो बता दूंगा, लेकिन आसान नहीं रहती है, यही प्रोसेस रहता है, तो फिर आपको ऐसे ही करना होगा। ठीक है, अगर इस तरीके से जाना है तो इस क्वेश्चन को स्किप करना is the best better option. ठीक है, 1 घंटे में पेपर सॉल्व करना है, फिर इस क्वेश्चन को स्किप करना होगा। ठीक है भाई, क्वेश्चन नंबर 12।
फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 12 आप लोगों के सामने है, क्या कहना चाह रहा है? एक डीलर अपने माल को 16% की हानि पर बेचने का वादा करता है। अच्छा एक बात मुझे बताइए, अगर वो 16% की हानि पर बेचने का वादा करता है तो क्या 16% की भिन्न जो होती है वो 4/25 होती है? यानी कि वो ये कहता है कि अगर मैंने 25 का माल खरीदा है तो तुम्हें 4 के घाटे से 21 रुपए का माल दे दूंगा, 4 के घाटे से 21 का दे दूंगा। उसने कहा लेकिन वह 1 किलोग्राम वजन के स्थान पर 750 ग्राम वजन देता है। जो ग्राहक के पास वस्तु पहुंची है उसे बेटा एसपी में लिख रहे होते हैं, जो दुकानदार के पास से वस्तु गई है उसे हम सीपी में लिख रहे होते हैं। ये होता है बेईमान दुकानदार का कॉन्सेप्ट। अब यहां से काटा पीटी करिए जो कटती है, 0 से 0, 25 तिया 75 हो जाएगा, 25 चौका 100 होगा। अब देखिए 25 तिया 75 का सामान खरीदा है और 84 का सामान बेचा है, 21 चौक 84 होगा। अच्छा फायदा कितने का हो गया, तो आप कहेंगे 9 रुपए का फायदा हो गया। फायदा हुआ कितने पर, 75 पर, तो 100 पर कितना हो जाएगा, 25 चौका 100, 25 तिया 75, 3 तिया 9, यानी कि 12% का फायदा हो जाएगा। कितने परसेंट का, तो दोस्त आप लोग कहेंगे 12% का फायदा हो जाएगा। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13 आप लोगों के सामने है। फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। मेंसुरेशन का पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है मेरे दोस्त, क्या कहना चाह रहा है? नहीं ऐसा नहीं है, बहुत सी बार मैंने तो कह दिया कि कैलकुलेशन जो है वो बड़ी बैठ रही है, कैलकुलेशन जो है वो बड़ी बैठ रही है। अगर और कोई तरीका आपके दिमाग में आता है या मैं एक बार फिर से ट्राई कर लूंगा, अगर मेरे दिमाग में कोई तरीका आता है तो मैं जरूर बताऊंगा, और अगर यही तरीका रहता है तो मेरे दोस्त फिर आपको स्किप करना ही होगा। ठीक है, चलिए हो तो जाएगा लेकिन टाइम टेकिंग होगा। एक शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है बेटा, पहले भी बताया है, पाई आर एल होता है। आपको कितना दिया है, 4.455 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया है। इसका व्यास 105 सेंटीमीटर है, पाई की वैल्यू 22/7 है, आर की वैल्यू डायमीटर 105 दिया है, तो व्यास रेडियस जो है 105/2 हो जाएगा। तो इसकी तिर्यक ऊंचाई वो आपसे एल पूछना चाह रहा है, 4.455, 4.455, 7 दूनी 14 इधर भाग में है, इधर गुणा में आ जाएगा, और ये जो है मेरे दोस्त ये भाग में आ जाएगा, 22 गुणा 105, 22 गुणा 105 जो है ये भाग में आ जाएगा। अब दोस्त आप लोगों को थोड़ी सी काटापीटी मचानी है, ठीक है। ये भी सेंटीमीटर में दिया, ये भी सेंटीमीटर में दिया है। चलिए भाई देख लीजिए कितना आएगा। पॉइंट हटाइए, जीरो बढ़ाइए, 3 जीरो बढ़ा दीजिए। अब देखिए 22, 22 से काटिए, 11 से काटिए, 11 दूनी 22, 11 चौक 44, 0, 11 पंजे 55 हो जाए। ठीक है भाई, 2 से काटिए 7 बार कटेगा, 7 से काटिए 7 एकम 7, 7 पंजे 35, 15,000 बार कट जाएगा। ठीक है भाई। अब ये जो आ चुका है, L जो आ चुका है वो 405 बटे कितना आ चुका है, 405 बटे 15,000 आ चुका है, है ना। 15 से काटेंगे 15 दूनी 30 होगा, 30 होगा, 10 बचेगा, 15 सत्ते 105 होगा, और 15 से काटेंगे 1000 बार कटेगा, है ना। तो बेटा ये 27 बटे 1000, तो इसकी यूनिट में कन्वर्जन जरूरी है, कोई यूनिट उसने गलत दी हुई है। आंसर जो आएगा वो इतना आएगा, 0.027 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो ये यूनिट जो है या तो ये मीटर स्क्वायर में और ये मीटर में दिया हुआ है, ये दोनों यूनिट जो है वो मीटर स्क्वायर में कर लेना, ये दोनों यूनिट जो है वो मीटर स्क्वायर में कर लेना मेरे दोस्त। आंसर जो है 27 सेंटीमीटर आ जाएगा, क्योंकि फिर 1000 की गुणा करें। इन दोनों यूनिट को मीटर स्क्वायर में कर लेना, 1000 की गुणा करेंगे तो ये सेंटीमीटर में आ जाएगा, या फिर इस पॉइंट को हटा देना, ये फिर ऐसे लगा देना, पॉइंट को हटा देना, 4455 लिख देना। अगर ये पॉइंट हट जाता है, पॉइंट है ही नहीं क्वेश्चन में, तो फिर कैसे करेंगे, ध्यान से सुनिए। पाई की वैल्यू कितनी है, 22/7 है। आर कितना हो जाएगा, व्यास का आधा हो जाएगा, और एल आप लोगों से पूछा है और ये कितना है, 4455 है। ठीक है भाई, 7 से काटिए 35, 7 2 7 एकम 7 और 7 पंजे 35 होगा। अब यहाँ 2 से काटिए 11 बार कटेगा, 11 गुणा में है इधर आके भाग में आएगा, 15 गुणा में है इधर आके भाग में आएगा, तो 11 चौक 44, 0, 11 पंजे 55, या फिर 15 दूनी 30, 15 सत्ते 105 हो जाएगा, 27 सेंटीमीटर। तो ये क्वेश्चन में जो था, ये क्वेश्चन में जो था ये मेरे दोस्त पॉइंट नहीं था। ठीक है, चलिए डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड है, फटाफट मुझे बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन, थोड़ा सा कैलकुलेटिव क्वेश्चन फिर से आप लोगों को दे दिया। क्वेश्चन ने कहा है एक दशक में एक कस्बे की जनसंख्या 1,45,000 है। कितनी है भाई, 1,45,000 आप लोगों को दी हुई है। उसने कहा है बढ़कर 2 लाख हो गई, तो मेरे दोस्त कितनी बढ़ी? पहले सबसे पहला काम है रेशो निकालने। अगर आपसे प्रतिशत में पूछा है, अगर आपसे प्रतिशत में पूछा है तो सबसे पहला काम है आपका रेशो निकालने का। तो आपने क्या है, रेशो निकाल लिया। 145 205 से काटा, 5 दूनी 10, 5 नाम 45, 5 से काटा तो ये 40 हो गया। अगर मैं आपसे पूछूं कि 29 से 40 जनसंख्या 11 बढ़ गई, किससे बढ़ गई, 29 से बढ़ गई, तो 100 से कितनी हो जाएगी मेरे दोस्त? आप कहेंगे 1100 बटे 29 हो जाएगा।
Increased from in a decade. अच्छा 10 साल में कह रहा है मेरे दोस्त, 10 साल में ये कह रहा है the population of a town increased from 145,000 1,45,000 to 2 lakh हो गई है, है ना, in a decade. What will be the simple growth rate of a population per year? Per year का पूछ रहा है मेरे दोस्त, पर ईयर का आप लोगों से पूछ रहा है, तो क्या होगा फिर इसका पर ईयर का दोस्त आप लोगों से पूछ रहा है, तो 3.793 आएगा, 10 भाग, ठीक है, सही है। डिकेड कह रहा है तो 1,45,000 है, कितनी होगी मेरे दोस्त? डिकेड मतलब 10 साल में, तो मेरे दोस्त ये 2 लाख हो चुकी है। सबसे पहले रेशो निकालिए, 3 0 से 3 0 कट गई, फिर यहां से रेशो 5 से काटा 29 बार, 5 से काटा 40 बार, 29 से बढ़ के 40 हो गई, कितनी? 11 बढ़ गई। कितने साल में? 10 साल में। 10 साल में जनसंख्या कितनी बढ़ी है? 11 बढ़ गई। तो एक साल में कितनी बढ़ गई होगी? एक साल में जो है वो 11/10 बढ़ गई होगी। किससे बढ़ गई होगी? 29 से बढ़ गई होगी। तो 100 से कितनी हो जाएगी वो आपसे ये पूछना चाह रहा। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। 0 से 0 कट गई, 110/29 हो गया मेरे दोस्त। 29 तिया 87 होते हैं, कितना बचेगा? 13 और 10 23 हो जाएगा और 29 सत्ते आ जाएगा। लगभग लगभग 1 इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। डिकेड का मतलब होता है, दशक का मतलब होता है 10 साल में, डिकेड का मतलब होता है 10 साल में। तो आप देखेंगे 1,45,000 से बढ़कर 2 लाख जनसंख्या हो चुकी है। रेशो निकाला 29 से बढ़कर 40 हो चुकी है, यानी कि 11 बढ़ चुकी है। कितने साल में? 10 साल में। उसने प्रतिवर्ष पूछा है, प्रतिवर्ष पूछा है तो एक साल में कितनी बढ़ गई होगी? 11/10 बढ़ गई होगी। किससे बढ़ गई होगी? 29 से बढ़ गई होगी। तो 100 से कितना? सवाल का जवाब जो है ऑप्शन नंबर 1। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसे लगा लेना बेटा। सिंपल इंटरेस्ट का क्या खूब उसने यूज किया है, लेकिन पता भी नहीं चलने दिया, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 15 आप लोगों के सामने है, फटाफट बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन ये कहना चाह रहा है मेरे दोस्त, 10 कैसे आया बेटा? डिकेड दिया हुआ है, डिकेड का मतलब उसने 10 साल का दिया हुआ है, ठीक है। एक लड़का घर से कॉलेज तक 35 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है और 3 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से वापस आता है।
यदि पूरी यात्रा में 6 घंटे 30 मिनट लगते हैं तो घर से कॉलेज की दूरी क्या है? जब भी आप लोगों को बराबर दूरी अलग अलग चाल से तय करनी हो और पूरी यात्रा का समय आप लोगों को दिया हुआ हो तो दूरी का फॉर्मूला दोस्त डायरेक्टली लिख देना और डायरेक्टली आप लोगों को यूज करना है। पहली चाल गुणा दूसरी चाल अपॉन दोनों चालों का योग इंटू कुल समय। जब भी आपको पूरी यात्रा का समय दिया हो और अलग अलग चाल से वो व्यक्ति बराबर दूरी तय कर रहा हो तो यात्रा की दूरी जो निकालने का फॉर्मूला होता है वो बिल्कुल ये होता है। तो पहली चाल कितनी दे रखी है? 35 दे रखी है। दूसरी चाल 3 दे रखी है, दोनों के योग कितना हो जाएगा? 38 हो जाएगा। अब कुल समय मुझे बताइए, 6.5 घंटे का मतलब है, 6 घंटे 30 मिनट का मतलब है 6.5, 6 दूनी 12 और 1 13/2 दिया हुआ, क्या यही दिया हुआ है? अब दोस्त यहां से काटा पिटी मचा दो, 2 से कुछ कटेगा, कुछ कट पिट रहा है, कुछ भी नहीं कट रहा पिट रहा, ये भी यहाँ पे कैलकुलेटिव हो गया मेरे दोस्त। यहाँ से 35 दिया 105 हो गया और 105 की गुणा 13 में करिए, ये कितना हो जाएगा? 13 पंजे 65 और 13 एकम 13 और 38 दूनी 76 होता है। तो 76 एकम कितना होगा? 76 होगा। कितना बचेगा मेरे दोस्त? आप कहेंगे 6 में से 6 गया 0, 13 में से 7 गया 6 बचेगा, तो 60 605 हो जाएगा। 605 हो गया तो 8 6 48 को 8 हासिल लगे 4, 8 7 56 और 4 60, 605। तो ये कट रहा है 7 बार, 17.9 के करीब आंसर आएगा। 17.9 यानी कि ऑप्शन नंबर 2, 17.9 यानी कि ऑप्शन नंबर 2। जब भी आपको कुल दूरी निकालनी हो तो हमेशा इस फॉर्मूले का यूज करिएगा अगर टोटल समय आप लोगों को दिया हुआ है। एक्चुअल में ये फॉर्मूला जो ड्राइव हुआ है वो औसत चाल गुणा समय से हुआ है, लेकिन औसत चाल में यहाँ हम 2 भी लगा रहे होते हैं तो उस केस में टोटल दूरी निकल के आएगी, जबकि हमें एक तरफ की दूरी निकालनी है। तो इस क्वेश्चन का जवाब जो हो जाएगा मेरे दोस्त वो 17.9 के करीब यानी ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16 की बात करते हैं। फटाफट बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही जवाब। बेटा थोड़ी सी कैलकुलेशन तो है, अगर आपकी कैलकुलेशन वीक है तो इसको इस पूरे 20 क्वेश्चन को करने में आप बहुत ज्यादा टाइम लेने वाले हैं। अगर पूरे 20 मतलब क्वेश्चन करने हैं तो बहुत ज्यादा टाइम लेने वाले हैं अगर कैलकुलेशन आपकी वीक है, और अगर कैलकुलेशन ठीक है तो मेरे दोस्त आप सही स्कोर कर जाएंगे, है ना। 37 55 का कितने परसेंट है? ये लो एक और कैलकुलेशन आपको दे दी। 37 जो है वो 55 का कितने परसेंट है आपसे ये पूछा है। तो 5 से काटेंगे 20 बार कटेगा, 5 से काटेंगे 11 बार, 37 दूनी 74 होते हैं, 740 बटे 11 आ गया, 11 छिंग 66 होते हैं, कितना बचेगा 80, 11 सत्ते 77, 11 दूनी 22, 67.2 करके आएगा ऑप्शन नंबर 4। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है क्वेश्चन नंबर 17। देखिए क्या पूछा है, उलझाने वाला क्वेश्चन एक और आप लोगों को दे दिया। आपसे कहा है कि एक किसान के पास 10 तोते हैं और 40 घोड़े हैं। उसने कहा प्रति जानवर पैरों की औसत संख्या ज्ञात करें। अच्छा एक बात बताइए, तोते के कितने पैर होते हैं और घोड़े के कितने पैर होते हैं? अगर तोते के पैर की बात करोगे, तोते के पैर की बात करोगे तो एक तोते के होते हैं 2 पैर, तो 10 तोते के हो जाएंगे 20 पैर। एक घोड़े के होते हैं 4 पैर, 40 घोड़े के हो जाएंगे 160 पैर, या टोटल पैरों की संख्या 180 आ जाएगी। उसने कहा प्रति जानवर पैरों की औसत संख्या ज्ञात करें, तो मेरे दोस्त टोटल जानवर कितने हैं, 50 से इसे डिवाइड कर देना, तो 0 से 0, 5 3 15 होगा, 5 6 30, तो औसत कितना आ जाएगा 3.6 आ जाएगा। ठीक है भाई, औसत कितना आ जाएगा 3.6 आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 8, फटाफट बताइए, समय तथा कार्य का क्वेश्चन है, एक आसान सा क्वेश्चन है ये तो। एक घंटे में ए 7 कुर्सियों को पेंट कर सकता है, एक घंटे में 7 कुर्सी कर सकता है, जबकि बी एक घंटे में 4 कुर्सियों को पेंट कर सकता है। कर दी क्या? निर्धारित कीजिए कि 55 कुर्सियों को एक साथ मिलकर पेंट करने में उन्हें कितना समय लगेगा। अगर दोनों एक साथ मिलेंगे तो क्या एक घंटे में 11 कुर्सियां पेंट कर देंगे? और टोटल 55 कुर्सियां पेंट करनी है, 11 कुर्सियां एक घंटे में, तो क्या 5 घंटे का समय लगेगा? ये भी एक आसान सा क्वेश्चन था, ऑप्शन नंबर 1। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर मुझे बताइए, फिर क्वेश्चन नंबर 20 आपके लिए रहने वाला है। क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर मुझे बताइए मेरे दोस्त। दोनों का मध्यानुपाती निकालना है। आप लोग जानते हैं दोनों का मध्यानुपाती निकालने का तरीका, दोनों की गुणनफल का वर्गमूल कर दीजिए। 0.64 और 0.81 की गुणा करके वर्गमूल कर दीजिए, वही मध्यानुपाती होगा। 0.64 का वर्गमूल 0.8 होता है और 0.81 का वर्गमूल 0.9 होता है। 8 और 9 की गुणा करेंगे 72 आएगा, पॉइंट के बाद एक अंक, पॉइंट के बाद एक अंक, तो पॉइंट के बाद 2 अंक हो जाएंगे। यानी यहां क्वेश्चन का जवाब जो है वो ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 आप लोगों के सामने है दोस्त। इस क्वेश्चन का जवाब जो है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब? क्या होगा इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब? मेरे दोस्त बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होंगे, कम से कम इस 20 प्रैक्टिस सेट के अंदर बात करूं तो कम से कम 3 से 4 क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपको कैलकुलेशन में दिक्कत पैदा कर सकते हैं।
एक क्वेश्चन ऐसा है जिसमें डिकेड का कॉन्सेप्ट यूज हुआ है, वो थोड़ा सा आप लोगों को उलझा सकता था कि जो अगर आपने चीजें पहले नहीं की हैं। तो मेरे हिसाब से ये जीडी के लेवल का एक बेहतरीन प्रैक्टिस सेट था, और अगर ऐसा लेवल पूछा जाता है तो मैं मानता हूं कि वही 14-15 क्वेश्चन बालक, एवरेज बालक जो है वो अटेम्प्ट ले पाएगा, 14-15 क्वेश्चन आराम से कर पाएगा। 5 क्वेश्चन में उसे थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, अगर वो 5 क्वेश्चन में टाइम खर्च करेगा तो दूसरी जगह का टाइम जो है वो यहाँ यूटिलाइज कर रहा होगा। तो मैं कह सकता हूं कि ये जो लेवल है अभी बेसिक बच्चों के लिए तो कुछ नहीं, लेकिन एवरेज बच्चे के लिए भी 15-16 एक सफिशियंट स्कोर है, बढ़िया स्कोर मैं इसको कह सकता हूं। ठीक है दोस्त, बाकी कैसी लगी क्लास जरूर बताइएगा, इस क्वेश्चन का जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा मेरे दोस्त। क्लास को अगर लाइक करना है तो जरूर कीजिएगा मेरे दोस्त। मिलते हैं कल इसी टाइम शाम को 6 बजे एक बेहतरीन क्लास के साथ। ओके, टाटा, बाय बाय, धन्यवाद।